यार हमारी एपिसोड की शुरुआत वहीं से होती है जहाँ पे कोच रेट्सु के मुंह पे पंच मारते हुए कहने लगता है कि तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई कि तुमने बॉक्सिंग का मजाक उड़ाया। इसी पंच के कारण रेट्सु की नाक से खून निकलता है, जो देख के कोच कहता है मैं जो कि 10 साल पहले रिटायर हो गया था, तुम मेरे पंचेस को नहीं देख सकते, तो एंड्रियो के पंचेस को क्या देखोगे? अगर मेरी जगह एंड्रियो होता तो तुम्हारा काम कब का तमाम हो गया होता। अब तुम्हें पता चला कि बॉक्सिंग आखिर कितनी ज्यादा डिफरेंट है। मैं तो कहता हूँ यहाँ से निकलते हैं और काइजर को छोड़ो, पैरों तले जमीन तो तब खिसकती है जब कोच का ध्यान अपने हाथ पे पड़ता है जो कि पूरे तरीके से डिसलोकेट हो गया होता है। हाँ, ये वही हाथ है जो कि इसने रेट्सु के मुंह पे मारा था। इसी बात पर रेट्सु उसे माफी मांगते हुए कहता है, माफी चाहता हूँ, मैंने तुम्हारे हाथ को जानबूझ के डिसलोकेट कर दिया। देखिए कोच हैरानगी से बोलने लगता है, तो, तो इसका मतलब तुम्हें मेरा पंच दिख रहा था? रेट्सु इसके जवाब में हाँ कहते हुए मजीद बोलता है, मुझे तुम्हारा पंच आते हुए तो दिख रहा था, अगर मैं चाहता तो ब्लॉक या डॉज भी कर लेता, मगर वो मेरी सजा थी कि मैंने तुम्हारी बॉक्सिंग का मजाक उड़ा के तुम्हें काफी ज्यादा तकलीफ दिया। आप आखिर इतने साल से बॉक्सिंग के बिजनेस में हैं, तो आपका गुस्सा करना बेशक जायज है, और यही पंच मेरी सजा थी कि मैंने तुम्हारा आखिर क्यों दिल दुखाया। प्लीज मैं चाहता हूँ आप मेरी फीलिंग्स को भी समझेगा मार्शल आर्ट को लेके। मैं वाकई में दिलों की गहराइयों से ये करना चाहता हूँ, मैं मार्शल आर्ट को बॉक्सिंग के खिलाफ रिप्रेजेंट करना चाहता हूँ। ये कहते कहते रेट्सु उसके आगे अपना सर झुका देता है। इसी बात से कोच भी उसकी फीलिंग को अपसेट करते हुए उसे लड़ने की इजाजत देता है। फाइनली अगले सीन में देखते ही देखते वो वक्त आ जाता है रेट्सु वर्सेस एंड्रियो। यहाँ पे रेट्सु के भी काफी ज्यादा नारे लग रहे होते हैं चाइनीज ड्रैगन के नाम से, सीकिंग रेट्सु। रेट्सु जो जो रिंग की ओर बढ़ रहा होता है, रेट्सु रेट्सु के मन में काफी ज्यादा सवालात होते हैं। रेट्सु ने कभी लोगों को एंटरटेन करने के लिए लड़ा नहीं है। रेट्सु यही सोच रहा होता है कि बैटल्स में इतना दिखावा नहीं होना चाहिए, बैटल तो वो होता है जो सिर्फ दो बंदों के बीच में ही हो, किसी तीसरे का कोई काम नहीं। ये सब सोचते सोचते यहाँ तक रेट्सु रिंग में भी कदम रख डालता है। एंड्रियो इस तरह से नाटक कर रहा होता है कि जैसे कि वो रेट्सु पे टूटना चाह रहा होता है। रेट्सु भी ये देख के सोचने लगता है तो ये सब कुछ इसलिए कर रहा है ताकि वो लोगों को ज्यादा से ज्यादा एंटरटेन रख सके। ऐसे भी बड़े शोशे मार के इस मैच को ज्यादा से ज्यादा तक प्रमोट कर रहा होता है। अलबत्ता रेट्सु जानता था ये सारा इन्फ्लुएंस वगैरह मैचेस में नहीं होना चाहिए। मुझे लगता है रेट्सु को ये इसलिए नहीं पसंद आया क्योंकि फिर बंदा स्ट्रॉन्ग होने के बजाय सब ये सोचेगा कि वो लोगों में कैसे ज्यादा फेमस हो सकता है। फिर बंदे में इस बात की भी कमी आ जाती है कि वो स्ट्रॉन्ग अपोनेंट से नहीं लड़ना चाहेगा। और यहाँ तक तो कुछ इनके अपने बंदे काफी ज्यादा एक्टिंग करे कि वो इस मैच के लिए काफी ज्यादा एक्साइटेड है। एंड्रयू इसी बीच में मैच शुरू होने से पहले रेट्सु की ओर किक मारता है जो कि रेट्सु को तो लगती नहीं है। ये देख के रेट्सु एक बार फिर से सोचने लगता है, इतना ज्यादा दोगलापन, इससे पता भी था कि ये किक मुझे इतनी दूरी से नहीं लगेगी। जब दोनों की बॉडीज को चेक किया जा रहा होता है कि अपने साथ कोई हथियार वगैरह तो नहीं लाए। उसी बीच में यहाँ पे एंड्री बोलता है अब मैं नाटक नहीं करूंगा, मैं जानता था मैं नाटक कर रहा हूँ। यहाँ से कंपटीशन की शुरुआत होती है, मैं और एक्टिंग नहीं करने वाला। मैच शुरू होने से पहले रेट्सु का कोच उसे बोलता है, रेट्सु तुम मरना मत। हम देख पाते हैं एंड्री अब यहाँ पे काफी तेज से इधर उधर होना शुरू होता है एक परफेक्ट फुटवर्क के साथ। रेट्सु ये देख के तंग सा रह जाता है कि इसकी हाइट 237 सेंटीमीटर है, इसका वेट 151 किलोज है और इसके बावजूद भी इसकी स्पीड काफी ज्यादा तेज है। नॉट टू मेंशन इसका फुटवर्क तो देखो काफी ज्यादा बेहतर है। रेट्सु समझ जाता है कि ये शख्स काफी ज्यादा पावरफुल होने को जा रहा है और ये शख्स वैसे कोई फॉर्मल चैंपियन नहीं बना, अपने स्किल के कारण बना है। इस सब में रेट्सु भी रिंग का एक कोने में जाके स्क्वाटिंग करने लगता है। एंड्रयू उससे बोलता भी है कि ये बॉक्सिंग में सबसे ज्यादा नुकसानदेह स्पॉट है जो कि तुमने लिया हुआ है, रिंग के कोने में जाना। ये देख के लोग समझने लगते हैं कि शायद से रेट्सु मैच शुरू होने से पहले ही क्विट कर रहा है। रेफरी रेट्सु से कहता है कि अपने पैरों पे खड़े होकर लड़ो। रेट्सु उसके जवाब में कहता है तुम ये क्या बोलो, मैं तो हूँ ही अपने पैरों पे, मगर हाँ जहां तक तुमने लड़ने की बात किया मैं तो उससे पंच मारे बिना ही जीत जाऊंगा। दस अब देखने के बाद एंड्री रेफरी को रास्ते से हटने के लिए कहता है। एंड्री जो जो रेट्सु पे पंच मारने की कोशिश करता है, रेट्सु उसकी आंखों के सामने से गायब होकर अपने हाथ से उसकी आंखों को कवर करने लगता है, जिस वजह से एंड्री को दिख रहा नहीं होता। और वो जब अपनी आंखों से रेट्सु का एक हाथ हटाता, रेट्सु अपने दूसरे हाथ से उसकी आंखों को कवर कर लेता होता। पंच मारने का ट्राई करता तो रेट्सु अपनी दिशा पलट के उसकी आंखों को कवर कर लेता। आखिर में वो रेट्सु के पंच को अपने चेहरे के साथ बिल्कुल टच में पाता है। अब तक तो रेट्सु ने कोई फोर्स का इस्तेमाल नहीं किया होता और फिर यहाँ से रेट्सु जीरो इंच पंच के नाम से एक खतरनाक किस्म का फोर्स अप्लाई करता है। बस इसी के साथ ये मैच यहाँ पे खत्म होता है। अगले सीन में हम देख पाते हैं ये न्यूज़पेपर वगैरह में छप चुकी होती है। उनके रेट्सु एक ही रात में मिलियनेयर बन गया होता है। काइजर उसके सामने ये सारा पैसा रखते हुए कहने लगता है ये तुम्हारे हिस्से का है। रेट्सु तुम पूरे यूएस में एक ही रात में काफी ज्यादा मशहूर हो चुके हो, तुम ही वो पहले चाइनीज पर्सन हो जो इतनी जल्दी मशहूर हुआ हो, जबकि ये ऑफिशियल मैच था भी नहीं। दिखाया जाता है ठीक एंड्रयू को हराने के बाद उसी रात में रेट्सु का इंटरव्यू चल रहा होता है। इसमें रेट्सु कहता है मुझे तो पहले से ही पता था कि ये मैच ऐसे ही खत्म होगा, इस मैच में तो मैंने सिर्फ कुंफू का बड़ापन को दिखाया है। यहीं पे रेट्सु से उसके फाइनल ब्लो के बारे में भी पूछते हैं तो रेट्सु बताता है वो पंच पंच नहीं होता जो कि जीरो इंच पे पड़ा हो, कि फिर भी उसे चाइनीज में जीरो इंच पंच कहा जाता है। इंटरव्यूवी रेट्सु से ये सब सुन के बोलता है तुम तो लाजवाब हो। इस बात से सहमत होकर रेट्सु से कहने लगता है भाई मैंने तो कुछ दिखाया भी नहीं है, इवन के मैं जो कंफू कंफू करता हूँ वो भी इनकम्प्लीट है। ये मत पूछो मैंने क्या क्या दिखाया, ये पूछो मैंने क्या नहीं दिखाया। मैं तुम्हें अपने कंफू की पावर दिखाऊंगा तुम्हारे बेस्ट ऑफ द बेस्ट के खिलाफ में। यूं ही कहानी प्रेजेंट पे आती है। काइजर कहता है बस सिंपल इन्हीं बातों से तुमने पूरी बॉक्सिंग की दुनिया को हिला दिया। और आज सुबह से मेरी कंपनी को लगातार रिक्वेस्ट पे रिक्वेस्ट आ रही है, रेट्सु तुम वाकई में कमाल के हो, ये तो बस तुम्हारी फर्स्ट पेमेंट है, जल्दी तुम पैसों में खेलोगे और इसके साथ खतरनाक अपोनेंट से भी लड़ोगे। रेट्सु वैसे पैसों में कोई खास इंटरेस्ट तो नहीं रखता होता, लेकिन अब ये इसका हिस्सा होता है तो रेट्सु अपसेट कर लेता है। इसके साथ ही साथ रेट्सु पूछता है ये कितने हैं? काइजर उसे बताता है ये टू मिलियन डॉलर्स है और इसका वजन ट्वेंटी किलोज है। फिर रेट्सु कहता है वो सब तो ठीक है, अब चूंकि ये पैसा तुमने मुझे दे दिया तो ये मेरा हुआ, मगर एक बात बताओ, तुम्हारे गंदे पैर मेरे पैसों के बीच में क्या कर रहे हैं? बस ये उसके कहने की देर होती है। रेट्सु गुस्से में आके उसके एक ही वार से चश्मों को उड़ा के फेंकता है। रेट्सु फिर उसे वार्न करते हुए बोलने लगता है, तुम मुझे मत बताओ मुझे क्या करना है। स्पेशली इस तरह से तो एक्ट बिल्कुल मत करो जैसे कि तुमने मुझे खरीद लिया, क्योंकि तुम मुझे पैसा ऑफर कर रहे हो तो ब्रीफकेस में भी डाल के तुम ही मुझे दोगे। फिर काइजर ऐसा ही करता है जैसे कि रेट्सु उससे कहता है। रेट्सु उसका शुक्रिया अदा करके जाने लगता है। काइजर फिर उसे बताता है, मैंने तुम्हारे लिए लग्जरी कार मंगाई है जो कि तुम्हें होटल तक ले जाएगी। रेट्सु उसका दोबारा से शुक्रिया कह के यहाँ से चला जाता है। और यार दूसरे सी में फाइनली वो मोमेंट आ जाती है जिसको सब धड़कते हुए दिलों का इंतजार होता है। और यार हम देख पाते हैं बाकी जो जो कॉफी तैयार कर रहा होता है उससे अचानक से एक खतरनाक से प्रेजेंस महसूस होता है, जिससे महसूस करके बाकी की रूह कांप उठती है। बाकी काफी ज्यादा हिचकिचाते हुए कहने लगता है, ओह मेरा फादर आ रहा है, मुझे जल्दी से अपनी कॉफ़ी के साथ उसकी भी कॉफ़ी निकालनी होगी। एक तरफ तो बाकी जो ही कॉफ़ी को कंप्लीट करता ही है कि वो उतने में यूजिरो हानमा को अपने घर के अंदर पाता है। बाकी यूजिरो हानमा का स्वागत करता है, उसके सामने फिर ब्लू माउंटेन की कॉफ़ी प्रेजेंट करता है। फिर बाकी बोलता भी है, मुझे शायद से लगा था कि तुम आओगे। ये प्रूफ करता है कि हम लोग रिलेटेड है। यूजिरो हानमा को कॉफ़ी पीता देख के बाकी अपने मन में कहने लगता है, वाह ये वाकई में मेरे हाथ की बनी हुई कॉफ़ी पी रहे हैं। यूजिरो कॉफ़ी को पीने के बाद बाकी से पूछने लगता है, तो बताओ बाकी इस तरह का बाप बेटे का रिश्ता तुम चाहते थे? बाकी को ये सुन के काफी बैड फीलिंग महसूस होने लगती है, जैसे कि लगने लगता है कि बाप बेटे की लड़ाई अब यहीं पे शुरू होगी। बाकी का फादर दोबारा से उससे पूछता है क्या तुम मुझसे डरते हो? बाकी कहता है, तुम्हारी वो खतरनाक किस्म की पावर देख के अच्छे अच्छे कांप उठते हैं, तो मैं क्यों ना कांपूं। इसके साथ ही साथ एडमायरेशन, रिस्पेक्ट, ये, ये सब कुछ भी मेरे दिल में बसती है आपके लिए। ज़्यादातर तो मैं तुमसे नफरत और खाड़ भी खाता हूँ। इसी बात पर वो बाकी से कहता है, चलो फिर अपनी नफरत की भड़ास आज तुम मुझ पे निकाल ही दो। बाकी को ये बातें काफी ज्यादा बचकाने लगती है और वो कहता है, ये ज्यादा बेटर होगा, हम लोग बाप बेटे हैं और बाप बेटे के रिलेशन में हम लोग बैठ के खाएं, हंसे और मजाक करें थोड़ा बहुत, लेकिन अचानक से हमारी किसी बात पे तू तू और मैं मैं हो जाती है। यहाँ तक हम लोग एक दूसरे के डिसीजन के खिलाफ जाते हैं और बात बद से बदतर हो जाती है। आखिरकार एक दूसरे पे टूट पड़ते हैं। ये ज्यादा मजेदार होगा। यूजिरो हानमा इस पर कहता है, हो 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 तुमने ठीक कहा मेरे बेटे। सुन के बाकी के पैरों तले जमीन खिसक जाती है, क्योंकि इससे मालूम पड़ जाता है कि अब यूजिरो हानमा क्या करने को जा रहा है। यूजिरो हानमा कहने लगता है, मैं तुम्हारा बाप हूँ और तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई, तुमने मुझे इस कदर घटिया कॉफी बनाई, वो भी मैं आज पहली बार इतने टाइम बाद आया हूँ। यूजिरो हानमा बाकी से लड़ने के लिए तैयार हो जाता है और वो इंतजार में होता है कि बाकी का अगला जवाब क्या होगा ताकि मैं उसकी गर्दन यहीं से दबोच लूँ। और इसी के साथ हमारी ये वाली एपिसोड यहाँ पे खत्म होती है।